Hello everyone, myself mister Daya Sahu और अब हम लोग पढ़ेंगे विभव और विभवांतर के बारे में और इससे संबंधित कुछ न्यूमेरिकल प्रश्नों का सॉल्यूशन करेंगे। चलिए देखते हैं विभव क्या होता है। एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जितना कार्य करना पड़ता है उसे उस बिंदु का वैद्युत विभव कहते हैं। देख लीजिए चित्र में समझ लो, मान लो कोई आवेश है, एकांक आवेश क्यों है, विद्युत क्षेत्र इतना है और इसमें बाहर से अनंत से विद्युत क्षेत्र को, आवेश को विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर ला रहे हैं, मान लो बी तक ला रहे हैं, तो इस पर जो कार्य करना पड़ेगा यही कहलाएगा हमारा विभव। और सूत्र रूप में देख सकते हैं विभव बराबर कार्य बटा आवेश। अगर आवेश को एक लेते हैं तो किया गया कार्य ही हमारा क्या कहलाएगा, विभव। इसकी प्रकृति जो होती है अदिश राशि होती है, ऐसा ही मात्रक वोल्ट होता है और विमीय सूत्र M L square T minus three A minus one होता है। विभव के दो प्रकार होते हैं, धनात्मक व ऋणात्मक विभव। अब विभवांतर potential difference, एकांक धनावेश को विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र में ही एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है वही हमारा कहलाता है विभवांतर। देखिए विद्युत क्षेत्र है ये पूरा, एक बंद परिपथ टाइप से बना दिया हूं विद्युत क्षेत्र दर्शाने के लिए। इसी में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ेगा, जो कार्य करना पड़ेगा यही कहलाता है हमारा विभवांतर। तो विभवांतर विभव में अंतर, कार्य बटा आवेश। इसका भी प्रकृति, मात्रक और विमीय सूत्र सेम टू सेम विभव के समान है। प्रकृति इसका अदिश है, मात्रक इसका वोल्ट है और विमीय सूत्र भी इसका M L square T minus three A minus one है। एक छोटा सा फार्मूला याद रखते हैं, बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव, बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव जो होता है one upon four pi epsilon naught into Q upon R होता है। इसको हम लोग इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, नौ गुणित दस के घात नौ इंटू क्यू अपान आर. ये चलिए अब न्यूमेरिकल सॉल्यूशन करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट मोस्ट आईएमपी है, जितना भी क्वेश्चन है सब मोस्ट आईएमपी है कहा जाए तो। सरल है, सुंदर है और अच्छा है। सरल सरल क्वेश्चनों का सॉल्यूशन करते रहिए।
एक दशमलव तीन गुणित दस के घात ऋण सात कुलाम आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में पाँच दशमलव दो गुणित दस के घात ऋण पाँच जूल कार्य करना पड़ता है। उस बिंदु पर वैद्युत विभव ज्ञात कीजिए। चलिए विभव ज्ञात करना है हमें, और इसमें दिया गया है हमें कार्य दिया गया है और दिया गया है आवेश। चलिए दिया है कार्य बराबर पाँच दशमलव दो गुणित दस के घात ऋण पाँच जूल, आवेश एक दशमलव तीन गुणित दस के घात ऋण सात कुलाम। हमें ज्ञात है विभव बराबर कार्य बटा आवेश होता है, तो इस सूत्र में दोनों मान को रखेंगे। पाँच दशमलव दो गुणित दस की घात ऋण पाँच बटा एक दशमलव तीन गुणित दस के घात ऋण सात। दस के घात ऋण सात को ऊपर ले जाएँगे तो धन सात हो जाएगा और आधार समान है तो घात जुड़ जाएगा, दस के घात दो हो जाएगा ये, और पाँच दशमलव दो बटा एक दशमलव तीन है तो दशमलव को एक एक स्थान पीछे कर देते हैं तो बावन बटा तेरह हो जाएगा गुणित दस के घात दो, तो बावन तेरह चौक बावन, चार गुणित दस के घात दो और दस के घात दो मतलब सौ, चार सौ वोल्ट। ये है हमारा आंसर। चलिए क्वेश्चन सेकंड देखते हैं। किसी विद्युत क्षेत्र के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर, देखिए विभवांतर दिया गया है इसमें 20 वोल्ट है तथा दो गुणित दस के घात पांच कुलाम आवेश है, को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा। तो इसमें विभवांतर वाला सूत्र लगाएँगे हम लोग। विभवांतर दिया गया है V is equal to V B minus V A is equal to twenty volt और आवेश भी दिया गया है two into ten to power minus five coulomb. सूत्र विभवांतर बराबर कार्य बटा आवेश, तो हमें किसका मान ज्ञात करना है, कार्य का। तो कार्य को छोड़ेंगे, आवेश को इधर तिर्यक गुणा कर देंगे। चलिए कार्य बराबर आवेश गुणित विभव हो जाएगा। विभव का मान है हमारा 20, आवेश का मान है दो गुणित दस के घात ऋण पाँच, तो बीस दूनी चालीस हो जाएगा गुणित दस के घात ऋण पाँच। अब चालीस में अगर दस, एक दस निकाल दें, चार गुणित दस कर दें तो दस के घात एक गुणित दस के घात ऋण पाँच धन एक हो जाएगा और ऋण, ऋण चार हमारा बच जाएगा, ऋण चार जूल, सॉरी ये ऋण चार जूल, ये हमारा answer, finally answer. Third question है, 100 माइक्रोकुलाम आवेश से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर वैद्युत विभव की गणना कीजिए। चलिए इसमें आवेश दिया गया है और दूरी दिया गया है, तो जो तीसरा फार्मूला जो बताया है वो अप्लाई करेंगे। यहाँ पे दिया गया है Q is equal to सौ माइक्रोकुलाम, सौ गुणित दस के घात ऋण छः, एक माइक्रो का मान है दस के घात ऋण छः कुलाम, तो दस के घात दो और गुणित दस के घात ऋण छः आपस में जुड़ेगा तो ये दस के घात ऋण चार कुलाम बचेगा। दूरी भी दिया गया है दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर दूरी दिया है तो दस गुणित दस के घात ऋण दो मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे और दोनों को जब सरल करेंगे तो दस के घात ऋण एक मीटर। सूत्र जानते हैं हम लोग, V is equal to one upon four pi epsilon naught into Q upon R। इसका जो मान होता है नौ गुणित दस के घात नौ, इसका जो मान है क्यू का मान दस के घात ऋण चार, इसका दस के घात ऋण एक। तो एक एक कट जाएगा या तो ऊपर ले जाएंगे सरल करने के लिए। नौ गुणित दस के घात नौ दिया है, ऋण चार ये हो जाएगा और नीचे का जो जाएगा वो प्लस हो जाएगा। तो दस में से चार गए तो छः, बी का मान जो है नौ गुणित दस के घात छः वोल्ट प्राप्त होगा। ये आंसर है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। एक बिंदु आवेश से शून्य दशमलव एक मीटर की दूरी पर वैद्युत विभव 50 वोल्टेज है, तो आवेश का परिमाण एवं चिन्ह ज्ञात कीजिए। इस पे हमें आवेश का मान ज्ञात करना है। इसमें विभव और दूरी दिया गया दिया है वैद्युत विभव बराबर 50 वोल्ट, वैद्युत विभव बराबर 50 वोल्ट और दूरी बराबर शून्य दशमलव एक मीटर। सूत्र हमें मालूम है V is equal to one upon four pi epsilon naught into Q upon R। तो one upon four pi epsilon naught का मान जो होता है नौ गुणित दस के घात नौ होता है। अब V का मान पचास दिया है और ये Q का मान हमें ज्ञात करना है, R का मान भी जीरो दशमलव एक है। तिर्यक गुणा कर दो, Q का मान हमें ज्ञात करना है, तिर्यक गुणा कर दिए और इसको भेज देंगे नीचे। चलिए, तो Q is equal to five upon nine into ten to power minus nine, ये प्लस नाइन है, ऊपर जाएगा तो माइनस नाइन हो जाएगा। अब जब पाँच को नौ से भाग देंगे तो शून्य दशमलव पाँच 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 चलता रहेगा, तो इसको हम लोग राउंड फिगर में ये पाँच दशमलव छः लिखेंगे, सार्थक अंक बोलते हैं जिसको हम लोग फिजिक्स की भाषा में। और एक स्थान इसको आगे बढ़ाने के लिए इसको हम लोग लिख सकते हैं पाँच दशमलव पाँच छः गुणित दस की घात ऋण नौ। पाँच को एक स्थान आगे बढ़ाने के लिए इसमें हम एक दस का गुणा कर देते हैं, तो इधर भी घात लग जाएगा दस की घात ऋण में, चिन्ह इसका धनात्मक है। सो सिंपल, यही है आपका फाइनल आंसर। Thank you. अच्छे से अध्ययन करते रहिए। Thank you, thank you very much. Feedback देते रहिए भैया। और।